Well hi everyone, welcome back to my channel once again. This is Gaurav guys. तो आज हम लोग ऐसे सेटअप की बात करेंगे जिससे आप वेल अवेयर हो, लेकिन मुझे इसकी साइकोलॉजी समझानी है तो मैं एक डेली लाइफ की एग्जांपल लूंगा, बिकॉज बहुत लोग इस सेटअप पे ट्रेड तो करते हैं, सबकी फेवरेट सेटअप भी है, मैक्सिमम लोगों की, मैक्सिमम लोग इस पर ट्रेड करते हैं, इनफैक्ट बिगनर की सेटअप है, लेकिन फिर भी इसमें बहुत लोग लॉस कर रहे हैं। बहुत से लोग मार्केट की साइकोलॉजी नहीं समझ पा रहे हैं, उसकी मूवमेंट समझ नहीं पा रहे हैं। दैट्स वाई ईजी बनाने के लिए मैंने एक एग्जाम्पल लिया है यहाँ पर। चलिए देर ना करते हुए एग्जाम्पल से हम समझने की कोशिश करते हैं। सपोज दो बंदा है, राइट, एक मिडिल क्लास एक रिच क्लास, दोनों एक ही कॉलोनी में रहते हैं और दोनों एक ही कंपनी में काम करते हैं। ये मैनेजर हो गया, ये उसके एम्प्लॉय हो गया, इसकी सैलरी अच्छी है, इसकी सैलरी कम है, और ये यहाँ पर लोकेशन ए मान लेते हैं, इसकी घर की बी हो गई उसकी ऑफिस की लोकेशन। अब दोनों की लोकेशन जो है, डिस्टेंस जो है, दोनों की डिस्टेंस वो है आपकी यहाँ पर हंड्रेड किलोमीटर, राइट। ये अमीर बंदा है भैया, इसके पास लो माइलेज वाली बाइक है, बहुत ही लो, घटिया माइलेज, एकदम बेकार। और ये मिडिल क्लास बंदा है, ये भैया प्लेटिना से खुश है, टी वी एस स्पोर्ट्स से खुश है, ठीक है, माइलेज अच्छी है बाइक में, भली बाइक स्लो चलो, एक बार पेट्रोल भराओ चल जाओ। तो क्या होता है कि जब ये दोनों ऑफिस के लिए निकलते हैं तो देखते हैं भाई मेरे पेट्रोल तो रिजर्व में है, इसकी भी रिजर्व में है और इसकी भी रिजर्व में है। तो दोनों अपनी नियरेस्ट पेट्रोल पंप से इसने क्या किया, पेट्रोल टंकी को फुल कराई। इसने जब फुल कराई और जब ये चला यहाँ से, तो ये नाइन्टी परसेंट डिस्टेंस कवर कर लिया एक बार में, और फिर जाके इसकी यहाँ पर फ्यूल यहाँ पर रिजर्व में आना शुरू हो गई। और जब इसने फ्यूल भराया, इसकी गाड़ी बाइक की तो माइलेज बहुत घटिया है, ऑफकोर्स इसकी भी घटिया बता रहा हूँ मैं, नो डाउट, मुझे बस आपको कॉन्सेप्ट समझाना है, तो चलिए बाइक वाइक पे फोकस मत करो, माइलेज पे फोकस मत करो। अब इसने यहाँ पे भराया तो ये पहली बार में भाई पैंतालीस परसेंट डिस्टेंस कवर, इसकी बाइक आ गई रिजर्व में। फिर इसने नियरेस्ट पेट्रोल पंप से टंकी फुल कराई, फिर ये पैंतालीस परसेंट डिस्टेंस कवर किया और दोनों एक ही जगह पर जाके मीट किए। इसने forty five, forty five percent cover किया, तो इसने एक बार में 90 किलोमीटर इसने कवर कर लिया और ये दो बार में कन्वर्ट करके 90 किलोमीटर इसने कवर कर लिया। अब दोनों के भाई बचे हैं यहाँ पर 100 माइनस नाइन्टी कितने, 10 किलोमीटर बचे हुए हैं। अब ये बंदा तो है भाई अमीर, इसने कहा कि भाई मैं तो टंकी फिर से फुल करवाऊंगा, तो ठीक है, इसने अपनी बाइक की टंकी फिर से फुल करवा दी। इस पॉइंट पर आकर डिस्टेंस बस 10 किलोमीटर बचा है, ध्यान रखना मैं साइकोलॉजी समझा रहा हूँ, डिस्टेंस बस 10 किलोमीटर बचा है, लेकिन इसने यहाँ पर फुल टंकी करवा ली। चूंकि ये हाफ टंकी में भी ये 10 किलोमीटर कवर कर सकता है, लेकिन इसने फिर भी फुल टंकी करवाई। भाई रईस है, एटीट्यूड है भैया, मैं क्यों जाऊंगा हाफ टंकी में, मैं फुल से फुल करवाऊंगा, मुझे कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो ये देखा कि इसने कि भाई 10 किलोमीटर है, चलो भैया यहाँ पर 100 रुपये के तेल भरा लेता हूँ, बाद में देखा जाएगा, रिटर्न में भरा, घर, घर आते समय भरवा लूंगा। और दोनों यहाँ पे डेस्टिनेशन पे पहुंच गए। अब यहाँ पे नोटिस करो, ये फुल टंकी भरा कर भी 10 किलोमीटर गया और ये 100 रुपये का तेल भरा कर भी 10 किलोमीटर गया, बिकॉज दोनों की डेस्टिनेशन यही है, ये ऑफिस है डेस्टिनेशन। ये फुल टंकी भरा ले, अलग से एक और टैंक रख ले, फिर भी इसे ऑफिस ही जाना है, यहीं पर रुकना है आकर। अब मैं इसे मार्केट से जोड़ने की कोशिश करता हूँ। सपोज मार्केट ने यहाँ पर बनाया है बेस, बेस बनाया, ब्रेकआउट किया, ठीक है, और रुका, पॉज लिया, ब्रेकआउट के बाद रुका, पॉज लिया एंड देन फिर आगे जाता है, तो आपके पास इतना डिस्टेंस होता है, इतने पॉइंट्स होते हैं ग्रैब करने के लिए, एटलीस्ट इतने पॉइंट्स जो होते हैं वो ग्रैब करने के लिए होते हैं। फिर मार्केट रुकता है, फिर फ्यूल भरता है एंड देन फिर से मूव करता है, जब तक कि वो डेस्टिनेशन ना पहुंच जाए। डेस्टिनेशन का मतलब कि बाइंग मार्केट है, रेजिस्टेंस तक ना पहुंच जाए, सेलिंग मार्केट है तो सपोर्ट तक ना पहुंच जाए, तब तक वो फ्यूल भर भर के या फिर बेस बनाकर फिर से ब्रेकआउट करके कंटिन्यूशन करता है और ये मूव करता है। और उसके बाद जब मार्केट इस पॉइंट पे पहुंचता है, उसके बाद आप कितना भी पैसा यहाँ पर डाल दो, यहाँ पर लगा दो, ये इतना ही मूव करेगा, राइट। अगर आपने क्वांटिटी, अगर एक हज़ार क्वांटिटी खरीद ली है तो आपकी एक हज़ार क्वांटिटी खरीदने से मार्केट अगर दस पॉइंट ऊपर जाना है तो दस पॉइंट ही ऊपर जाएगा, वो पचास पॉइंट ऊपर नहीं जाने वाला, उससे आगे नहीं निकल सकता। ये आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो कि जब डेस्टिनेशन मार्केट पहुंचने वाला है तो वहां से वो मूव देगा, वो रुकेगा, फिर वहां पर टाइम पास करेगा बहुत ज़्यादा। यहाँ पे दोनों गए ना ऑफिस में, ऑफिस में गए भाई, रुके पूरे दिन भर यहाँ पे रुके, काम किए, देन फिर किसी को आगे जाना है, डेस्टिनेशन सी पर जाना है, वहाँ पर एंजॉय करना है तो वहाँ पे वो जाएंगे, या फिर इस बंदे को भी आगे जाना है किसी काम से तो वो भी आगे जाएगा। डेस्टिने-, लेकिन डेस्टिनेशन पहुंचने के बाद क्या किए, रुके यहाँ पे ऑफिस में दोनों बंदे रुके। सेम ऐसे ही मार्केट रुकता है, जब मार्केट डेस्टिनेशन के पास पहुंचता है तो वहां पे वो हॉल्ट करता है, रुकता है। अब एक चीज यहाँ पर ध्यान रखना, ये जो अमीर बंदा है ये तीन बार में ऑफिस पहुंचा, राइट, और ये दो बार में ऑफिस पहुंचा। और इस चीज को मैं चार्ट पर समझाता हूँ, आओ देखते हैं कैसे। तो मैं जो सेटअप की बात कर रहा हूँ वो सेटअप है भाई inside bar, I B S, inside bar setup की मैं बात कर रहा हूँ। I know you are well aware about that, आप सभी को पता है, लेकिन फिर भी inside bar पर लोग फंसते हैं, गलती करते हैं। आइए देखते हैं कैसे। सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इंडिकेटर लगाता हूँ inside bar की। ये जो inside bar के इंडिकेटर है बाय सी एम ए लगा लेना, बाय सी एम ए है, इसे लगा लेना चार्ट पे। चार्ट पर लग गई, थोड़ी सी चेंजिंग करनी होती है इसमें, जैसे कि शेप्स हटा दो, कोई दिक्कत नहीं है इसकी। दूसरी क्या है, जैसे कि मेरी ब्लैक चार्ट है तो मैं थोड़ी भड़कीला कलर लूँगा यहाँ पर, लाल जो दिखे मुझे। अगर आपके वाइट चार्ट है तो ब्लैक ले लेना, बिकॉज कैंडल बीच में भरती है, इस तरह की कैंडल आपको दिखने को मिलेगी। तो वाइट चार्ट है तो मतलब कि ब्लैक बॉडी आपको दिख जाएगी इजीली। सबसे पहले आपको डेस्टिनेशन देखना है। अब जैसे कि डेस्टिनेशन के लिए पहले मैं बड़े टाइम फ्रेम पे जाऊंगा, एच वन के टाइम फ्रेम पे गया। अब मेरे लिए डेस्टिनेशन क्या है भाई, जहां से प्राइस उठा वो मेरी सपोर्ट लास्ट डेस्टिनेशन होगी। जहाँ से एक बड़ा मूव आया वो वहाँ से लास्ट डेस्टिनेशन होगी। पहले क्या होगी, इसके बीच की फिफ्टी परसेंट होगी वहाँ तक, और उसके बाद ये लास्ट होती है डेस्टिनेशन। ऑफकोर्स मानते हो उस बात को। सपोर्ट डिस्टेंस कहीं पर भी, तो मैंने बड़े टाइम फ्रेम पर देखा, अलग मैटर है, पाँच मिनट पे भी देख रहे हो, पंद्रह मिनट देख रहे हो, फिर वन मिनट में भी आप देख सकते हो कि पाँच मिनट में यहाँ पर बना रेजिस्टेंस, पंद्रह मिनट में यहाँ पर रेजिस्टेंस बना है और वन मिनट में inside bar मिल रही है, तो फिर यहाँ पे आपके पास स्पेस रहेंगी। अब मैं ऊपर से देखने जा रहा हूँ, आपको मैं सब कुछ कवर कर दूंगा यहाँ पर ताकि इजीली समझ में आ जाए। कुछ कुछ मैंने इंक्लूड भी किया है, कुछ कुछ आपके सामने बनाऊंगा। अब जैसे यहाँ पर क्या हुआ, मार्केट ने इस पॉइंट पर पूरी बेस बनाई है, पूरा वॉलेटाइल था मार्केट, पूरा बेस बनाया, एक चैनल मोड में इसने बेस बनाया, यहाँ पर एक चैनल मोड में मार्केट ने बेस बनाया। ये सब लिक्विडिटीज़ है, these are liquidities, market liquidity लेकर चलता है। ये जो ब्रेकडाउन किया ना, इसको मान लेते चलो ए लोकेशन, ये घर है, घर से ब्रेकडाउन किया मतलब निकला मार्केट। निकलते के साथ देखोगे कहीं पे आपको रेड कैंडल नहीं दिख रही होगी। यहाँ पर, यहाँ पर जो इस तरह की रेड कैंडल बन रही है, रेड कैंडल सेलिंग कैंडल नहीं है, inside bar है, ध्यान रखना। ये रेड कैंडल नहीं बन रही हो, नहीं बनी मतलब इसके पास ऑलरेडी पेट्रोल थी बाइक में, ये यहाँ पर नहीं भरा फ्यूल, दूर जाके कहीं यहाँ पर भरा। अब जैसे कि यहाँ पर इसने पॉइंट पे दूर जाके भरा फ्यूल, ठीक है, मार्केट में स्पेस है तो चल जाता है, तो यहाँ पर से फ्यूल भरा तो ये inside bar बन गई, inside bar बनी, जैसे मदर बार की लो टूटती है इस केस में हम फ्यूल के बाद एंट्री बना सकते हैं। एंट्री बना दिए और वन इस टू टू का हमारा यहाँ पर टारगेट होता, ये यहाँ पर टारगेट होता, यहाँ पे हमें टारगेट मिल गई बिकॉज मार्केट में स्पेस है। मैंने वन आवर में देखा कि भैया यहाँ से स्टार्ट ही हुआ है, ब्रेकडाउन शुरू हुआ है, तो अब ये जाएगा नीचे तक, तो ये मेरे लिए वैलिड ट्रेड क्यों बना, बिकॉज मार्केट में ये पहली बार फ्यूल लिया है। अब तक मैं मार्केट में इसने फ्यूल नहीं भरा, पहली बार इसने फ्यूल भरा, तो एक बार और ये मूव दे सकता है। अब क्या हुआ देखो, फिर से मार्केट ने यहाँ पे बेस बनाया, यहाँ पे फिर से रुका, हो सकता है बड़ी डिस्टेंस चल ट्रेवल कर रहे हैं लोग, यहाँ पे फिर से होटल में रुके एंड देन फिर से जब निकला फिर से इसने फ्यूल भराया। I know यहाँ पर काफ़ी बड़ी स्टॉप लॉस हो जाएगी, ये ट्रेड को मैं नहीं लेता हूँ, लेकिन मुझे समझाना है बात को, इसलिए मैंने इस बड़ी स्टॉप लॉस वाली ट्रेड को मैंने लिया। इसने यहाँ पर इसने फ्यूल भरा, फिर से घर से निकला, फ्यूल भरा, inside bar, एंड देन जैसे इसकी लो टूटी एंट्री और वन इस टू टू का टारगेट। इसको मैं और नीचे कर देता हूँ तो वन इस टू टू की टारगेट एज पर दिस हो जाएगी। ये देखो वन इस टू टू की टारगेट मिल गई, गैप डाउन ही ओपन हो गया यहाँ पर, राइट। फिलहाल इसे मैं डिलीट करता हूँ। अब मैं चलता हूँ फिर अंदर में इंटरनली क्या हुआ। इस दिन की मैं अगर बात करूँ तो इस दिन में मार्केट क्या किया, नीचे आया, राइट, फिर से यहाँ पे क्या बनाया, बेस बनाया। अब यहाँ पे मैं जूम करूंगा, देखना ब्रेक डाउन किया, देखो मार्केट यहाँ पे फिर से बेस बनाया, फिर से यहाँ पे होटल में समझो कि होटल में रुका, होटल से निकला, फिर से यहाँ पर ब्रेक डाउन किया एंड देन ब्रेक डाउन होते के साथ फ्यूल भरा, मतलब निकलते के साथ इसने फ्यूल भर लिया। मेरे पास स्पेस है, एटलीस्ट जितनी ये रेंज की हाइट है उतनी तक की मेरे पास स्पेस है मार्केट। फ्यूल भरा, यहाँ पर जस्ट मदर बार के नीचे हमारी एंट्री होगी जो कि यहाँ पे आकर ट्रिगर्ड हुई है एंड वन इस टू टू का हमारा टारगेट फाइनली मिल गया। ये वन इस टू टू की टारगेट है। ये देखो, अब देखो मार्केट ने यहाँ पे बेस बनाया, बेस का ब्रेकडाउन किया, गैप डाउन ओपनिंग से लगातार inside bar बना रहा है, जैसे मदर बार की लो टूटेगी एंट्री बन जाएगी, बट मैंने इसे कंसिडर नहीं किया है, इसलिए कंसिडर नहीं किया बिकॉज यहाँ पर स्टॉप लॉस पड़े हो जाएंगे। तो हम लोग क्या देखेंगे, यहाँ पर डे लो की ब्रेकडाउन का वेट करेंगे। अब नाइन ट्वेंटी के ब्रेकडाउन का वेट कर सकते हो, डे हाई का ब्रेकआउट ब्रेकडाउन का वेट कर सकते हो। तो यहाँ पर ब्रेकडाउन हुई, राइट, इस पॉइंट पर, बट मुझे inside bar नहीं मिला यहाँ पर।
राइट। नीचे में यहाँ पे inside bar मुझे नहीं मिली है, तो मैं फिर वेट करूंगा। फिर से ये डे लो की इसने ब्रेकडाउन की इस पॉइंट पर, तो इसने डे लो की यहाँ पर देखो फिर से ब्रेकडाउन की, ब्रेकडाउन की, ब्रेकडाउन के साथ मुझे मिल गई inside bar. market ने तुरंत फ्यूल भर लिया, तुरंत फ्यूल भर लिया, इसका मतलब ये मूव दे सकता है। कितना मूव देगा? जितना ये हाइट है, जितनी ये स्विंग की हाइट है ना, इतना तो ये मूव जाएगा ही जाएगा। लेकिन हमें अपनी वन इस टू टू लेके चलनी है, राइट। इधर ये स्विंग की हाइट ले सकते हो और इसके अंदर वन इस टू टू आ रहा है तो वेल एंड गुड। ये हो गई one is to two, one is to two easily मुझे मिल गया because space है market में। एच वन के हिसाब से मेरे पास अभी स्पेस पड़ी हुई है। अब फिर से देखो market यहाँ पे नीचे आया, यहाँ पर market ने बेस बनाया, बस बेस का ब्रेकडाउन नहीं किया है। इस पॉइंट पर market ने बेस का ब्रेकडाउन नहीं किया, ब्रेकआउट किया तो inside bar मुझे नहीं मिली है, यहाँ पर कहीं पर भी नहीं मिली है। अब market ने इस स्विंग का ब्रेकडाउन किया, बेस भी थी स्विंग भी थी, जिसे बोल सकते हो ब्रेकडाउन किया। यहाँ पर देखो ब्रेकडाउन किया, कोई inside bar नहीं मिला। अब देखो यहाँ पे market ने क्या बनाया, बेस बनाना शुरू कर दिया इस जगह पे। बेस का यहाँ पे फिर से ब्रेकडाउन किया, inside bar यहाँ पे मिल गई and then entry stop loss. और इस केस में हमारा स्टॉप लॉस कट गया। क्यों कट गया? एनीवन? आप देखोगे यहाँ पर थी 51,500 की साइकोलॉजिकल लेवल थी ना, और लगभग जब अगर मैं बात करता हूँ साइकोलॉजिकल लेवल की तो कम से कम 100 रेंज की एक सपोर्ट या रेजिस्टेंस बन जाती है। जैसे यहाँ पे 50,000 की साइकोलॉजिकल लेवल की मैं बात करूँ तो 50,000 से 50,100 तक की रेजिस्टेंस बन जाती है अगर प्राइस इसके नीचे है। अगर प्राइस इसके ऊपर है तो 50,000 से 49,900 तक ये सपोर्ट बन जाता है, इतनी बड़ी रेंज बनती है। तो इस केस में देखोगे अगर आप, मैं अगर ड्रॉ करता हूँ और 51,500 यहाँ से और दोनों की और दोनों की यहाँ पर देखो रेंज है। तो इस रेंज पर आकर जो लोग यहाँ पर ट्रेड करेंगे inside bar पे, वो तो फंसेंगे ना फंसेंगे, because अब साइकोलॉजिकल लेवल यहाँ पर आई है, near about market psychological level के पास है। लेकिन ये देखो, लेकिन ये डेस्टिनेशन नहीं है, राइट। ये डेस्टिनेशन नहीं है, ये बीच की हर्डल हो गई। जैसे कि आपका मेजर सपोर्ट रेजिस्टेंस हो गया market में, वहां पर अगर आप प्लान कर रहे हो inside bar near about selling के लिए तो ये सपोर्ट पे फेल होगी। अगर यहाँ पर inside bar आप प्लान कर रहे हो बेस का ब्रेकआउट के बाद, तो ये यहाँ पर inside bar की सेटअप फेल हो जाएगी। यहाँ से आपको अगर रिवर्सल मिल रही है inside bar की बाइंग के लिए तो ये चल जाएंगी ऊपर तक, आपको पास स्पेस है, बट यहाँ पर स्पेस नहीं होती है। एंड सपोज इस दोनों सपोर्ट रेजिस्टेंस के बीच में यहाँ पर कहीं साइकोलॉजिकल लेवल आती है और आपने यहाँ पर देख रहा है कि बेस बना हुआ है market में और इसने यहाँ पर ब्रेकआउट कर दिया, तो साइकोलॉजिकल लेवल की एक रेंज होती है, 100 पॉइंट की रेंज होती है, तो उस रेंज के नीचे में अगर ब्रेकआउट कर रहा है, inside bar बना रहा है, तो आप एंट्री लोगे तो वो पहली बार में रिजेक्शन ही लेंगी, तो आपका यहाँ पर स्टॉप लॉस कटता है। लोगों का इसी पॉइंट पर स्टॉप लॉस कटता है। इधर यहाँ पर स्टॉप लॉस कटेगा, बेस बना के ब्रेकआउट करेगा तो you think कि साइड inside bar मिल गई है, बाय कर लूँ, तो यहाँ पे स्टॉप लॉस कटेंगे। स्पेस market में होना चाहिए। डेस्टिनेशन आने में अभी कुछ डिस्टेंस बाकी है, बड़े डिस्टेंस बाकी है, तो आप ट्रेड ले सकते हो। और अगर छोटे डिस्टेंस बाकी है तो भाई छोड़ दो वहां पर, उससे अच्छा है कि रिवर्सल ही प्लान कर लो। अब देखो मैं यहाँ पर प्लेटिना वाला और स्पोर्ट्स बाइक वाला बंदा का कंपेयर कर रहा हूँ।
अब देखो जो प्लेटिना वाला बंदा है ना, उसके पास पैसे कम है, उसने यहाँ पर एक ही बार में पैसे लगा दिया और बाकी होल्ड कर दिया। उसने यहाँ तक होल्ड किया सपोज उसी Fuel Candle पे, डेस्टिनेशन पता है उसे। और जो आपका स्पोर्ट्स बाइक वाला बंदा है उसके पास पैसे बहुत है, तो वो क्या करेगा भैया, वो पिरामिडिंग करते हुए चलेगा। एक एंट्री यहाँ पर बनाएगा, फिर यहाँ पर प्राइस मिलेगी, फिर वहाँ पर उसको inside bar मिला, फिर यहाँ पर एंट्री लेगा, फिर यहाँ पर एंट्री बनाएगा, पिरामिडिंग करेगा, फिर देखेगा कहीं पर और जगह पर है, और जगह पिरामिडिंग करेगा। वो फ्यूल भरते हुए जा रहा है। जैसे पार्टीशन में जर्नी कर रहा था वहाँ पर ना, तो यहाँ पर पार्टीशन में वो पैसे ऐड कर रहा है, पैसे है उसके पास भाई, यहाँ पे कुछ क्वान्टिटी ऐड किया, कुछ यहाँ ऐड किया, कुछ यहाँ ऐड किया, ठीक, कुछ यहाँ ऐड किया, एंड then finally कुछ यहाँ पे ऐड करके फाइनल टारगेट इसने बुक कर दी। और ये बंदा भैया चलो कि यहाँ पर आया, फिर यहाँ पर इसको लास्ट मिला इस पॉइंट पर, तो दोनों यहाँ तक तो टारगेट थी इसकी, इसने इसको तो लेके चल ही रहा था, तो यहाँ पर भी ये कुछ क्वांटिटी ऐड करके फाइनल टारगेट बुक कर लिया। Because जिसके पास पैसा है वही तो पिरामिडिंग कर पाएगा, जिसके पास पैसा नहीं है भैया वो तो लगा के छोड़ना पड़ेगा, उसे होल्ड करना पड़ेगा, या तो एग्जिट करो या तो होल्ड करो। तो यहाँ तक बात आपको क्लियर हो गई, एक रिच बंदा और एक मिडिल क्लास बंदा किस तरीके से सोच सकता है। भाई इसके पास पैसे नहीं है, ये पिरामिडिंग कर ही नहीं पाएगा, इसके पास है ये करते हुए जाएगा पिरामिडिंग। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखो यहाँ पर मार्केट जो है यहाँ पर बनाया हुआ है बेस, बेस का यहाँ पर ब्रेकआउट किया। ब्रेकआउट करने के बाद यहाँ पर देखोगे कि कोई भी inside bar हमें नहीं मिली, कहीं पर भी Fuel Candle नहीं मिली, कहीं पर भी मार्केट ने फ्यूल नहीं भरा। ऊपर जाके यहाँ पर फ्यूल भरा, दूर पे इस पॉइंट पर इसने फ्यूल भरी है। तो इसने पहली बार कहाँ पे बेस बना के जब ब्रेकआउट किया तो पहली बार इसने फ्यूल भरा, तो पहली बार जब फ्यूल भरता है तो एक चांस होती है कि मार्केट और ऊपर मूव कर सकता है। तो इसने यहाँ पर फ्यूल भरा एंड यहाँ पर मदर बार हो गई, हो गई हाई के ऊपर एंट्री, मदर बार की लो के नीचे stop loss and one is to two का टारगेट यहाँ पे आपको मिल गई। Because market base से जब निकला यहाँ से तो पहली बार में फ्यूल भरा, तो पहली बार में ये फ्यूल भरता है तो चलता है। अब यहाँ से देखो कि मार्केट काफी दूर ट्रेवल कर चुकी है और जो लोग यहाँ पे डे हाई का ब्रेकआउट के बाद inside bar मिल रही है वहां पर एंट्री प्लान करेंगे तो वो उनका स्टॉप लॉस कटेगा। कि ऐसी कंडीशन यहाँ पे बनाई जाती है ऑपरेटर के द्वारा कि आपको लगता है भाई सब कुछ बेटर है, अब मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकता है। यहाँ पर क्या हुआ, प्रीवियस डे हाई की ब्रेकआउट भी हो गई, रिजेक्शन भी ले लिया, 920 कैंडल की ब्रेकआउट भी हो गई, inside bar बार आ गए और यहाँ पर क्या किया, प्राइस वन इस टू टू के देने के बजाय स्टॉप लॉस काट दिया, क्योंकि ऑलरेडी मार्केट काफ़ी ऊपर आ चुका है। मैंने कहा था ना कि फर्स्ट सेकेंड थर्ड टाइम पे थोड़ा सा सतर्क रहना। सेम यहाँ पर देखोगे फर्स्ट सेकेंड थर्ड टाइम पे क्या हुआ, ये देखो फर्स्ट पुल बैक, ठीक है, सेकंड पुल बैक और ये थर्ड, थर्ड पर आया और स्टॉप लॉस। अब यहाँ तो बोले कोई छोटे स्टॉप लॉस तो कट गए, स्टॉप लॉस यहाँ तो नहीं रखोगे ना ऑफ कोर्स। और उसके बाद क्या किया, मार्केट फिर रुकता है। मैंने बोला ना जब थर्ड टाइम पर जब मिलता है, जब उसके बाद रेजिस्टेंस के पास आता है, डेस्टिनेशन मिलती है उसको, तो वो रुकता है, हॉल्ट करता है। तो देखो इसने रुका, यहाँ पर टाइम पास किया फिर से ऊपर मूव किया एंड फिर फ्यूल भर के फिर ऊपर चला गया। तो आगे से जब आप इस सेटअप पे ट्रेड करोगे तो हमेशा याद रखना कि कहाँ पे ट्रेड कर रहे हो। अगर मार्केट को टारगेट मिलने में थोड़ा सा पॉइंट बचा है, यहाँ पर सपोज 50 पॉइंट 100 पॉइंट बचा है और आपका मार्केट यहाँ बेस बना रहा है, ब्रेकआउट दिया हुआ है, inside bar आपको मिली हुई है, डोंट ट्रेड. सेम यहाँ सपोर्ट के पास अगर मार्केट यहाँ पर बेस बना रहा है या स्विंग भी बना रहा है सपोज, और इसकी ब्रेकआउट कर रहा है, ब्रेकआउट कर चुका है, स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट दे दिया है, inside bar बना रहा है और आपको एंट्री मिल रही है, ट्रिगर्ड हो रही है एंट्री, मत लो, रैदर रिवर्सल प्लान करो, बिकॉज स्पेस कम है मार्केट में। साइकोलॉजिकल लेवल हो सकती है ये, ठीक है, राइट, ये आपकी मेजर रेजिस्टेंस मेजर सपोर्ट हो सकता है, बड़े टाइम फ्रेम का सपोर्ट या रेजिस्टेंस हो सकता है। ये सब चीज़ें आप देखकर तब ट्रेड करो। गैप्स हो सकते हैं, राइट, गैप्स हो सकते हैं, अगर बीच में गैप्स आ रहे हैं, मतलब यहाँ से यहाँ डिस्टेंशन चल रही है, बीच में गैप्स हैं और आपको यहाँ पर inside bar मिल रही है, तो ये पहली बार में रिजेक्शन खाएगा, राइट। उसके बाद ये फिर ब्रेकआउट करके वगैरह जाता है, देन फिर फ्यूल भरता है, तो आपको वहाँ पर inside bar की सेटअप बन रही है, आप ट्रेड ले लो। That's a simple trick, simple psychology. और इसी साइकोलॉजी पे लोग इस जगह पे फंसते हैं और यहाँ फंसते हैं। देखो बहुत से लोग गलती क्या करते हैं ना, सिर्फ यहाँ पे कैंडल चार्ट्स वगैरह पे फोकस करते हैं, सिर्फ इससे फोकस नहीं करना है। आपने सपोज सपोर्ट रेजिस्टेंस ड्रॉ कर लिया, गैप का ड्रॉ कर लिया कि गैप बनी हुई है मार्केट में, लेकिन इधर नहीं देख रहे हैं क्या चल रहा है। इधर हो सकता है कि भाई गैप अगर है तो यहाँ पर साथ साथ साइकोलॉजिकल लेवल भी कहीं पर भी हो सकती है। साइकोलॉजिकल लेवल देख नहीं रहे हैं, गैप वगैरह ड्रॉ कर लिया है लेकिन साइकोलॉजिकल लेवल नहीं देख रहे हैं। अब साइकोलॉजिकल लेवल की अपनी रेंज होती है सौ पॉइंट की, डेढ़ सौ पॉइंट की रेंज होती है, तो डेढ़ सौ पॉइंट, सौ से डेढ़ सौ पॉइंट की रेंज चलती है। इस पूरी रेंज की पहले ब्रेकआउट होने दो, जस्ट डायरेक्टली एंट्री मत लो, बिकॉज मार्केट अट्रैक्ट कराता है, ट्रैप करवाता है, क्योंकि उसे चाहिए लिक्विडिटी। और लिक्विडिटी का काम कौन करते हैं? Retailers. Retailers are the liquidity of the operators. Operator किसको लिक्विडिटी बनाता है? रिटेलर्स को, और वो बनते भी हैं, इसलिए 95% लॉस करते हैं मार्केट में, 95% लोग लॉस करते हैं मार्केट में। और अगर आपको ट्रेडिंग सीखनी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहां से आप कनेक्ट कर सकते हो। साथ ही साथ हमारा एक ट्रेडिंग प्रोग्राम भी है जहां पर ट्रेडिंग के साथ साथ कॉम्बो हमने ट्रैप ट्रेडिंग की भी सिस्टम रखी हुई है, जहां पर हम लोग कन्वेंशनल मेथड के साथ साथ नॉन कन्वेंशनल मेथड भी सिखाते हैं। Because as an option buyer आपको चाहिए मार्केट में मोमेंटम, और मोमेंटम दो ही चीज़ में आती है, आइदर मार्केट पूरी तरीके से ट्रेंडिंग हो या फिर मार्केट में कोई ट्रैप हो रहा हो। तो आप चाहो तो हमारी ये प्रोग्राम ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, डिस्क्रिप्शन में जाकर आप कनेक्ट कर सकते हो। तो आने वाले टाइम में आपको मैं और भी चीज़ें सिखाऊंगा, तो मेक श्योर वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। That's all for day, have a good day, profitable trade. जय हिंद, थैंक यू.